अब जले जानते हैं लाइन आरे कितने तरीके के होते हैं लाइन आरे जनरेल 2-way, 3-way, 4-way configuration में आते हैं और उनको vertically और horizontally stack किया जा सकता है vertically लाइन आरे 2-way, 3-way, 4-way होते हैं लिकिन horizontal लाइन आरे 2-way ही होते हैं अब चले जानते हैं लाइन आरे का benefit क्या है? किसी भी product का कुछ फाइदा होते हैं और कुछ नुकसान होते हैं ये आपका यूज करने का तरीके पर depend करते हैं कि उसका फाइदा आप पा रहे हैं या उससे आपको नुकसान हो रहा है लाइन आरे speaker system की अपना कुछ advantages है जैसे कि ये compact size होके भी loud बसता है modular होने के कारण transport के लिए easy है single piece का weight भी कम है और quantity में एक साथ यूज करने पर ज़्यादा coverage मिलती है अगर हम linear को सही तरीके से fly करके उसका angle set करते हैं हम एक बड़े area को cover कर सकते हैं और उसमें भी आबाज इभिन रहेगी ना कि किसी जगा ज़्यादा क्या किसी जगा कम इसका main reason है speaker जमिन से उपर होते हैं और आबाज का beam audience की और focus होते हैं ताकि सामने वाले को आबाज बीना कुछ रुकाबट के पहुंचे linear का disadvantages यह है कि premium product होने के कारण इसका cost थोड़ा ज्यादा होता है और दूर तक coverage करने के लिए quantity में लगाना पड़ता है अगर आप इसका फाइदा देखेंगे आप जितना pay sale इसमें invest कर रहे हैं आपका investment का सही return देता है चलिए जानते है line array किस frequency range में काम करता है line array speaker system generally low mid से high frequency के लिए design होता है बट कुछ engineer अपने जरुरत के हिसाफ से design में changes करते है मुझे line array में mid low और high frequency का response अच्छा लगता है ये मेरा personal choice है हो सकता है कि आपका choice कुछ अलग हो क्या सभी speaker जो fly होते है वो line array होते है आज के time पे जो camera manufacturer है किसी भी speaker box में हैंगी के असे सरीज लगा देते है और उसको line array कहते है क्या भी इन box को line array कहेंगे मेरे नजरे से जो line array professionals काफी research के बाद बनाते है उसको हम घर में बनाएं line array से compare नहीं कर सकते है मेरा मानना है जो branded speaker box point source है अगर हम उसको एक साथ line array के तरह यूज़ करने की सोचेंगे तो वो profile line array नहीं बनेगा अगर आपको line array यूज़ करना है तो आप अपनी knowledge को यूज़ करके line array खरीद दिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए और अपना मतामात comment box पे drop कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद कीजिए